जय फ्रेंड्स, क्या हाल चाल। I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और अपनी बोर्ड एग्जाम की तैयारी बहुत ही जोरों शोरों से कर रहे होंगे। दोस्तों आज हम लाए हैं tulsidas ji ka jivan parichay। दोस्तों आज की वीडियो में आप सबको tulsidas ka jivan parichay बताएंगे, जो दोस्तों अपने पत्नी के प्रेम में बहुत ही अनुरक्त रहते थे, यानी अपनी पत्नी से बहुत प्रेम करते थे। ऐसे दोस्तों महान दोस्तों राइटर आप कह सकते हैं, या दोस्तों tulsidas जी को आप सब सभी जानते हैं, रामचरितमानस लिखे हैं दोस्तों। इनके बारे में दोस्तों हम आपको बताएंगे, इनकी जीवन परिचय बताएंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण है, कम शब्दों में बहुत ही अच्छे से दोस्तों हम आप सबको बताएंगे, बिल्कुल याद हो जाएगा, बस पूरा देखिएगा, मजा आएगा दोस्तों, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट मजा आएगा, बस पूरा वीडियो देख लीजिएगा दोस्तों। ऐसा वीडियो आपको पूरे यूट्यूब जगत में कहीं नहीं मिलने वाला है मेरे प्यारे बच्चों। चलिए देखिएगा, और इसका पीडीएफ भी दोस्तों आप सबको अपने टेलीग्राम Examरोड पे मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में हम दे रखे हैं। चलिए दोस्तों आपको बताते हैं, goswami tulsidas जी का जन्म सन 1532 ईस्वी, यानी दोस्तों कुछ लोग मानते हैं, कुछ विद्वान 1589 ईस्वी में दोस्तों हुआ था। अब दोस्तों कहां पे, बांदा जिले के राजापुर नामक गांव में हुआ था। अब देखिएगा, इनके पिता का नाम आत्माराम दुबे तथा माता का नाम हुलसी था, ठीक है, यानी हुलसी इनके माँ का नाम था और पिता का नाम आत्माराम दुबे, ठीक है। कुछ लोग इनका जन्म स्थान एटा जिले के सोरो नामक स्थान को मानते हैं, लेकिन दोस्तों आपको आगे बताते हैं इनके बचपन का नाम। इनके बचपन का नाम आप सब नहीं जानते होंगे, लेकिन आज हम बताएंगे दोस्तों। इनके बचपन का नाम राम बोला था। ये सरयू पारी ब्राह्मण थे, यानी सरयू पार से आए हुए थे। अब इनका जन्म क्या हुआ था दोस्तों, अभुक्त मूल नक्षत्र में होने के कारण इनका माता पिता जो थे इनको क्या किए थे दोस्तों, त्याग दिए थे। अब बात करेंगे इनके गुरु जो थे वो स्वामी नरहर नहर नहरीदास थे, ठीक है, नहरीदास थे दोस्तों। अब इन और इनका पालन पोषण किया था। जो इनके गुरु थे दोस्तों, जब उनके माँ बाप त्याग दिए थे दोस्तों, तो इनके गुरु ही इनका दोस्तों पालन पोषण किए थे, जिनका नाम था स्वामी नरहरि दास, ठीक है। अब दोस्तों हम बात करेंगे, कहा जाता है कि इनका जन्म के समय ही बत्तीसों दास मौजूद थे, यानी जब इनका जन्म हुआ था उसी समय इनके बत्तीसों दांत आ गए थे, ठीक है, यानी उगे हुए थे उसी समय। इसीलिए दोस्तों इनके माता पिता डर के क्या किए, इनको त्याग दिए थे। इनका विवाह रत्नावली के साथ हुआ था। ये अपनी पत्नी के प्रेम में बहुत ही अनुरक्त रहते थे, लेकिन अनुरक्त मतलब होता है दोस्तों प्रेम में बहुत ही ज्यादा दोस्तों लीन रहना, ठीक है, लीन रहते थे। लेकिन लेकिन दोस्तों इनकी पत्नी के डांट के कारण ये दोस्तों जैसे कि कहा जाता है कि ये दोस्तों इनकी जो पत्नी थी अपने दोस्तों मायके गई हुई थी, ये मायके पहुंच गए थे। ये दोस्तों इतना उनसे प्रेम करते थे। आगे देखिएगा, अपनी पत्नी के डांट के कारण इनका मन मन में दोस्तों वैराग्य उत्पन्न हो गया और ये काशी चले गए, ठीक है। काशी के शेष सना, सनातन नामक विद्वान से वेद पुराणों आदि का ज्ञान प्राप्त किया। इनका जीवन जैसा कि दोस्तों बताया जाता है कि काशी, अयोध्या और चित्रकूट में अधिक बीता है, यानी इनका जो जीवन है वो काशी, चित्रकूट और अयोध्या में दोस्तों मैक्सिमम बीता हुआ है। इनकी मृत्यु दोस्तों पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में लगभग हुई थी। ये दोस्तों श्योर नहीं है क्योंकि दोस्तों ये क्लियर अभी नहीं हो पाया है, क्योंकि दोस्तों अलग-अलग विद्वान अलग-अलग ही मान रहे हैं। अब दोस्तों देखिएगा, इन्होंने इनकी जो रचनाएं थी क्या क्या थी, रामचरितमानस था, गीतावली था, दोहावली था और दोस्तों कवितावली और विनय पत्रिका भी इनकी दोस्तों क्या है, रचना है। दोस्तों I hope यह दोस्तों आप सबको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा tulsidas जी ka jivan parichay। दोस्तों समझ में आया हो तो एक बड़ा सा लाइक दीजिएगा और दोस्तों आपको सबको इस तरह का वीडियो पाइएगा और या दोस्तों आप सबको चाहिए या दोस्तों आप सब और कोई वीडियो चाहते हैं दोस्तों तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा और दोस्तों अपने मित्रान में जरूर शेयर करिएगा दोस्तों हर एक बच्चे को क्या हो दोस्तों ऐसी वीडियो प्रोवाइड हो सके, सभी बच्चे क्या कर सके दोस्तों, पढ़ सके। और दोस्तों आप सब इस तरह का वीडियो पाने के लिए चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा जिससे दोस्तों इसका नोटिफिकेशन हर एक वीडियो का आप तक पहुंचती रहे। ठीक है, चलिए दोस्तों आज की वीडियो पसंद आई, वीडियो को फुल वॉच करने के लिए आप सबको दिल की गहराई से प्रेम पूर्वक बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, भारत माता की जय।